हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Wealth Creation में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि मनी मैनेजमेंट के बारे में और रिस्क मैनेजमेंट के बारे में, इंटरडे में हो, Stock Market में हो, किस हिसाब से हमको रणनीति बना के काम करना चाहिए।
दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने अभी टाटा मोटर का share बाय किया है रिसेंटली। वो मैंने क्यों बाय किया मैं आपको बताता हूँ। टाटा मोटर्स के बारे में थोड़ा फंडामेंटल देख लेते हैं। इसकी डेप्ट इक्विटी रेशियो 2.56 है। डेप्ट जो है इसके अंदर 1,42,000 करोड़ का है और प्लेजिंग भी कर रखी है प्रमोटर ने, share गिरवी भी रखे हुए हैं। 1.82% की प्लेज परसेंटेज है। इसकी बैलेंस शीट को देखेंगे तो कंपनी 3-4 साल से लॉस में है। अब आप कहेंगे कि बैलेंस शीट में इतना ज़्यादा लॉस है, कंपनी का हावी डेट में है, प्लेजिंग कर रखी है प्रमोटर ने, तो उसको मैंने इसलिए बाय किया क्योंकि कंपनी का कहना है आने वाले 4-5 साल में हम डेट फ्री हो जाएंगे। अगर कंपनी डेट फ्री हो जाती है तो इस कंपनी का टर्न ऑन हो जाएगा, कंपनी जो है प्रॉफिट में आ जाएगी। कंपनी प्रॉफिट में आ जाएगी तो हमें stock में अच्छा राइज देखने को मिल सकता है। दोस्तों, मेरी एज अभी कम है तो मैं रिस्क ले सकता हूँ, ऐसे stock में मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा रिस्क है। अगर आपकी एज ज़्यादा है, फिफ्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी के प्लस है, तो आप ऐसे stock को अवॉइड कीजिए। अगर ये stock और नीचे आएगा तो मैं इसको दोबारा अकुमुलेट कर लूँगा, जैसे कोरोना के चक्कर में 80 रुपये तक आ गया था। ये stock और नीचे आता जाएगा तो मैं इसको थोड़ा थोड़ा करके और बाय करता जाऊँगा। टाटा मोटर्स के बारे में हम थोड़ा बात करते हैं। टाटा मोटर का बिजनेस सिर्फ इंडिया तक नहीं है। Tata motor UAE, South Korea, South Africa, China, Brazil, Russia जैसी बड़ी कंट्रीज में भी इसका बिजनेस है। इसका मैन्युफैक्चर फैसिलिटी सिर्फ इंडिया में नहीं है, बाहर की कंट्रीज में भी है। 10 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इंडिया में है, 5 यूएई में है, दो, दो यूरोप में है और चाइना में भी है और नॉर्थ अमेरिका में भी है। टाटा मोटर्स का रेवेन्यू नॉर्थ अमेरिका से 20% आता है, इंडिया से 18% का, यूनाइटेड किंगडम से 16%, चाइना से 14% और रेस्ट ऑफ यूरोप से 16% और बाकी रह गया रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से। टाटा मोटर्स का मैक्सिमम रेवेन्यू जेएलआर से आता है 79% का, और पैसेंजर व्हीकल में मार्केट शेयर टाटा मोटर्स का इंक्रीज हो रहा है धीरे धीरे करके। और कमर्शियल व्हीकल्स की बात करें जैसे truck, heavy buses, heavy commercial vehicles, उसके अंदर टाटा मोटर डोमिनेटेड प्लेयर है, एक बड़ा लीडर है इस सेगमेंट में। टाटा मोटर ने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लॉन्च किए हैं, काफ़ी सारे नए मॉडल लॉन्च किए हैं गाड़ी के अंदर। मुझे लगता है फ्यूचर में ये कंपनी अच्छा कर सकती है। इसका मार्केट शेयर फ्यूचर में मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है। कंपनी जो है बाउंस बैक कर सकती है क्योंकि कंपनी अपनी बैटरी डेवलप कर रही है। कंपनी अपनी बैटरी के अगर रेट को मेंटेन करती है तो कंपनी अपने जो व्हीकल्स हैं उनके रेट को भी मैनेज कर सकती है, कंट्रोल कर सकती है। फ्यूचर में हो सकता है शायद कंपनी का मार्केट शेयर इंक्रीज हो जाए। अगर कंपनी अपने व्हीकल्स के प्राइस को कंट्रोल कर लेती है तो इंटरनेशनल मार्केट में और डोमेस्टिक मार्केट में दोनों जगह कंपनी का मार्केट शेयर इंक्रीज हो सकता है, कार्स में भी, पैसेंजर व्हीकल में भी और कमर्शियल व्हीकल में भी। अगर मार्केट शेयर कंपनी का इंक्रीज हो गया तो कंपनी के रेवेन्यू बढ़ जाएंगे, कंपनी के रेवेन्यू बढ़ जाएंगे तो ऑटोमेटिकली कंपनी की इनकम बढ़ जाएगी, कंपनी की इनकम बढ़ जाएगी तो कंपनी जो है धीरे धीरे करके अपना डेट को रिड्यूस कर सकती है, कंपनी डेट फ्री हो सकती है, हो जाएगी नहीं, हो सकती है।
अब मैं यहाँ आपको रिकमेंड नहीं करता कि आप टाटा मोटर का share बाय करें। मैंने जो है टाटा मोटर्स के अंदर जुआ खेला है, क्योंकि टाटा मोटर्स के अंदर काफ़ी काफ़ी ज़्यादा हैवी डेट है और बैलेंस शीट में कंपनी जो है लॉस में है। अगर वहीं डेट जो है फ्यूचर में कम नहीं होता है, कंपनी लॉस में ही रहती है, प्रॉफिट में नहीं आती है, तो stock के अंदर हमें अच्छा डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। अभी चार्ट पे देखें तो एट परसेंट ये stock कंसोलिडेट हो रहा है। अगर मूविंग एवरेज को देखें तो इसका डेढ़ सौ रुपये के पास गोल्डन क्रॉसओवर हुआ था, अभी तक इसने सेल सिग्नल नहीं दिया। साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास इसका रेजिस्टेंस लेवल है और इसका सपोर्ट लेवल 285 के पास है। मैंने बहुत छोटी क्वांटिटी बाय की है, मैंने सिर्फ 50 share बाय किए हैं। अगर नीचे आएगा तो इसके अंदर मैं दोबारा बाय करूंगा। मेरा नेक्स्ट लेवल क्या होगा बाय करने के लिए वो मैं आने वाले वीडियोस में आपको बताऊंगा, जब सही टाइम आएगा, जब ये अच्छे खासे अपने सपोर्ट पे खड़ा होगा। तो चलिए आइए दोस्तों, अपना शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो।
तो मेरे हिसाब से जो भी बंदा Stock market में काम करता है, चाहे इंटरडे हो, कम्युनिटी मार्केट हो, कोई भी मार्केट हो, जो रिस्क मैनेजमेंट को नहीं जानेगा, money management को नहीं जानेगा, प्रॉपर प्लानिंग से काम नहीं करेगा, तो वो Stock market से ज़्यादा अच्छा रिटर्न नहीं कमा सकता। लॉस होने की पॉसिबिलिटी उसको ज़्यादा है। अगर ज़्यादा रिटर्न नहीं मिलेगा तो ज़्यादा प्रॉफिट भी नहीं होगा। दोस्तों, अगर हम Stock market में पैसा लगाते हैं, चाहे Intraday Trading करें, चाहे कमोडिटी ट्रेडिंग कहीं भी करें, तो हम हमारा जो रिटर्न होता है वो हम अज्यूम करके चलते हैं कि इतना हमको रिटर्न मिल जाएगा, लेकिन जो रिवॉर्ड होता है वो टाइम के साथ ही मिलता है। तो हम कहीं भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो उसका जो हमें रिवॉर्ड मिलने वाला होता है, उसका रिटर्न आने वाला होता है, वो आप डिसाइड नहीं कर सकते कि कितना होगा, कितना आप Stock market में इन्वेस्ट करके कमा लोगे। हम सिर्फ अज्यूम कर सकते हैं कि शायद इतना हमें मिल जाएगा। तो जो रिवॉर्ड होता है वो अनसर्टेन होता है और जो रिस्क होता है वो सब हमारे कंट्रोल में होता है। तो यहाँ पे एक ही चीज़ हमारे हाथ में है, हम अपने लॉस को कंट्रोल कर सकते हैं। हम ये चीज़ कंट्रोल कर सकते हैं कि हमें कितना लॉस उठाना है किसी भी चीज़ में। हम कोई भी stock को बाय कर रहे हैं लॉन्ग टर्म के लिए या Intraday Trading कर रहे हैं, तो एक स्टॉप लॉस लेके हम चल सकते हैं हमेशा। तो एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, अगर हर इन्वेस्टर को ये समझ आ जाए तो उसको लॉस तो मेरे हिसाब से कम से कम होगा। क्योंकि कई इन्वेस्टर को मैंने देखा है जो Intraday Trading हो या Stock market से इतना पैसा नहीं बना पाते। तो मेरे हिसाब से हर एज के इन्वेस्टर को एक प्लान बना के ही Stock market में आना चाहिए कि मैं कितना पैसा लगाना चाहता हूँ, उसको इन्वेस्ट करने से पहले सोचना चाहिए। तो मैंने एज ग्रुप के हिसाब से कुछ स्लैब बनाया है, जो कि मुझे ऐसा लगता है कि इस हिसाब से एक इन्वेस्टर को काम करना चाहिए। सपोज कर लीजिए कि आपके पास 10 लाख रुपए हैं। हम पहला केस लेते हैं जिस एक एक इन्वेस्टर है, उस, उसकी एज है 50 साल, उसके पास 10 लाख रुपए हैं इन्वेस्ट करने को, उसके पास टोटल 10 लाख की पूंजी है। उसने अपने 50 साल की उम्र में मेहनत करके उसकी टोटल मेहनत की कमाई है 10 लाख रुपए। तो मेरे हिसाब से इस एज में आके उसको कोशिश करनी चाहिए कि वो Stock market में कम से कम पैसा लगाए, वो एक सेफ जोन में जाए, क्योंकि एक, एक ये ऐसी एज, एज आ गई है, इस एज में वो रिस्क नहीं ले सकता अपनी कैपिटल पे, क्योंकि Stock market का कुछ नहीं पता कि कभी भी वो कोई भी एक्सटर्नल या इंटरनल कोई बैड न्यूज़ आ जाए तो एकदम से वो Stock market टूट भी सकता है। या फिर ये भी हो सकता है कि कोई उसने stock लिया, वो उसके रेट से काफ़ी ज़्यादा नीचे आ जाएगा, अब इमरजेंसी के तौर पे उसको पैसे की जरूरत पड़ गई तो उसको लॉस में वो काटना पड़ेगा।
अपनी होल्डिंग को, तो वहाँ फंस जाएगा। तो मेरे हिसाब से जो 50 प्लस के एज ग्रुप के हैं उनको अपना, अपनी टोटल इन्वेस्टमेंट का सपोज कर लीजिए अगर 10 लाख रुपए मैं एग्जांपल के लिए अज्यूम कर लीजिए, तो 8 लाख रुपए उसके होने चाहिए फिक्स डिपॉजिट में, बैंक में, जिसमें से वो पीपीएफ कर सकता है, लाइफ इंश्योरेंस ले सकता है, थोड़ा सा म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकता है। तो सेफ जोन में उसका मैक्सिमम पैसा होना चाहिए। उसके बाद उसकी कैपिटल का 20%, 80% तो सेफ जोन में हो गया, 20% वो Stock Market में निवेश कर सकता है। और वो 20% को भी कैसे निवेश करना है वो मैं आने वाले अभी, अभी आपको आगे बताता हूँ। अब उसी में सेकंड केस लेते हैं जिसकी एज 27 साल है, जिसकी अभी अभी जॉब लगी है, 2-3 साल हो गए, अब थोड़ी इसकी गाड़ी चलने लग गई है, उसकी दुकान थोड़ी चलने लग गई है, उसको पॉप, उसको इनकम आना शुरू हो गया है। तो वो अपनी टोटल कैपिटल का 4 लाख रुपए मेरे हिसाब से 40% उसको, अगर, अगर उसके बाद 10 लाख रुपए की टोटल इन्वेस्टमेंट है तो मेरे हिसाब से उसको 4 लाख रुपए यानी कि 40% उसको फिक्स डिपॉजिट में ही रखना चाहिए। जैसे कि वो लाइफ इंश्योरेंस ले ले, थोड़ा म्यूचुअल फंड में डाल दे, पीपीएफ में भी शुरू करना चाहे तो कर सकता है, पीपीएफ भी एक अच्छी इन्वेस्टमेंट होती है, वो टैक्स स्लैब में भी उसमें रिबेट मिलेगी उसको। तो उसको मेरे हिसाब से 40% अपनी टोटल इन्वेस्टमेंट का जो है फिक्स डिपॉजिट में रखना चाहिए, फिक्स इंस्ट्रूमेंट में, और 6 लाख रुपए वो share बाजार में लगा सकता है, क्योंकि अभी इसकी उम्र, अभी वो यंग है, उसके पास बहुत टाइम है, उसके पास काफ़ी एज पड़ी है, तो वो थोड़ा रिस्क ले सकता है अपनी कैपिटल के ऊपर। तो अब इसको कैसे इन्वेस्ट करना है, आइए ये मैं आपको बताता हूँ। वही असली है मनी मैनेजमेंट जिसको हम कहते हैं। हम जो केस ले रहे हैं, बी केस ले रहे हैं, जिसके पास अभी जो यंग है, जिसकी एज 27 प्लस है, 27-30 अराउंड है, तो 6 लाख रुपए उसको मेरे हिसाब से share बाजार में इन्वेस्ट कर देना चाहिए, क्योंकि share बाजार में क्या है कि उसको एफडी से ज़्यादा रिटर्न मिलेगा, लेकिन थोड़ा रिस्की है, लेकिन उसको कैसे मैनेज करना है वही मैं आपको बताता हूँ। उसको मेरे हिसाब से 6 लाख में से 35% हिस्सा उसको हमने हाथ में रखना चाहिए। उसको share बाजार में तभी लगाना चाहिए जब एक बहुत बड़ा क्रैश आएगा, जब बहुत बड़ी डिप आ जाएगी। जैसे हम देखें 2008 में भी एक बड़ा क्रैश आया था, उसके बाद लंबे बुल रन के बाद 2012 में फिर डिप आया बहुत अच्छा, फिर 2013 में भी आया। तो ऐसे एक बड़े क्रैश का उसको वेट करना है, उस पैसे को तभी लगाना है उसको। अब बचा बाकी पैंसठ परसेंट पैसा, इन पैंसठ परसेंट पैसे को मेरे हिसाब से वो share बाजार में इन्वेस्ट कर सकता है। और इस पैंसठ परसेंट के पैसे को भी वो कोशिश करे कि अपना जो पैसा है तीस परसेंट, जैसे सपोज कर लीजिए अभी तो मार्केट बहुत ऊपर है, अभी मत लगाइए, अभी थोड़ा वेट कीजिए करेक्शन का, थोड़ा करेक्शन आए तो उसमें से तीस परसेंट पैसा वो लगा दे, तीस परसेंट पैसा वो लगा दे अपना बाजार में, जब एक बहुत अच्छा उसको डिप लगे, उसको लगे हाई क्वालिटी बिजनेस में लगाए पैसा, अच्छे अच्छी कंपनीज में लगाए जब थोड़ा डिप आ जाए, और सारा ना लगाए, उसमें से भी जैसे पैंसठ परसेंट में से मैंने कहा तीस परसेंट लगा दे, तीस परसेंट अपने हाथ में रखे अभी, उसको देखे जो लगाया उसको देखे कि वो किस हिसाब से जा रहा है। हो सकता है कि थोड़ा वो और नीचे आ जाए तो शायद वो उस stock में फिर इन्वेस्ट कर सकता है। देखो दोस्तों, हम किसी भी stock में को बाय करते हैं ना, तो हम हमेशा ये पाएंगे जब भी हम किसी stock को बाय करेंगे वो हमारे रेट से नीचे आ जाएगा और जब भी हम सेल करेंगे तो ऊपर चला जाएगा। तो टॉप और बॉटम जो है प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल है। तो मेरे हिसाब से जो अप्रोच होनी चाहिए एक इन्वेस्टर की, कोई भी इन्वेस्टर हो, लॉन्ग टर्म हो, शॉर्ट टर्म हो, तो उसको ये देखना चाहिए कि मैं जिस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहा हूँ वो बिजनेस कैसा है। बिजनेस को समझे, बिजनेस की में दम है आगे बढ़ने का तो तो ठीक है, तो वो इन्वेस्ट कर सकता है। मैं इसमें पैसा रोकने के लिए इसलिए कह रहा हूँ कि जैसे आपने पैसा लगाया, अब इस रेट पे आपने बाय किया, आपको नहीं पता कि ये बॉटम लेवल है और ना आपको ये पता है कि ये कितना नीचे जा सकता है। तो एक बेस्ट तरीका जो होता है, मैं कोशिश करता हूँ कि सारा पैसा एक साथ ना लगाऊं। जैसे मान लीजिए एक सौ रुपये का stock है, मुझे अगर लग रहा है अभी ये अस्सी रुपये पे आ गया करेक्ट होने के बाद, तो अब हो सकता है कि वो पचहत्तर तक भी चला जाए या बहत्तर तक भी चला जाए, तो मैं बॉटम प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। तो मैं छोटी छोटी क्वांटिटी में अगर बाय कर लूँगा उसको, तो एक मेरी एवरेज भी बन जाएगी और हिसाब किताब भी ठीक बैठेगा। तो मेरे हिसाब से इस हिसाब से एक इन्वेस्टर को इन्वेस्ट करना चाहिए। पहले स्टडी पूरी करनी चाहिए। स्टडी पे मैं फंडामेंटल पे सबसे ज़्यादा ध्यान देता हूँ किसी भी stock को बाय करने से पहले। तो आपको भी फंडामेंटल्स तो जरूर स्टडी करनी चाहिए। और अगर आप फंडामेंटल्स के बारे में ज़्यादा नहीं समझ पाते हैं तो मैं कहूँगा कि आप एक फाइनेंशियल प्लानर की अपनी हेल्प ले लीजिए, वो आपको थोड़ा गाइड कर देगा stock सिलेक्शन के लिए। अच्छा, अब बचा पाँच परसेंट पैसा। अब इस पाँच परसेंट के पैसे को अब कई इन्वेस्टर कहते हैं हम इंटरडे में जो है रिटेल इन्वेस्टर का थोड़ा इंटरेस्ट ज़्यादा होता है, वो सोचते हैं कि जल्दी जल्दी यहाँ से पैसा बनाया जा सकता है। बिल्कुल बनाया जा सकता है, थोड़ा मतलब उसके लिए स्ट्रेटेजीज हैं, वो आने वाले वीडियोस में बताऊंगा मैं आपको। तो मेरे हिसाब से इस पैंसठ परसेंट में से पाँच से सात परसेंट पैसा वो इंटरडे के लिए अलग से रख सकता है, वो इंटरडे में उसको यूज़ कर सकता है। इसको कैसे यूज़ करना है, आइए मैं इसके बारे में थोड़ा और डिटेल्स में बताता हूँ आपको। आइए एक उदाहरण देके मैं आपको समझाता हूँ। सपोज कर लीजिए कि आपका जो फाइव टू सिक्स परसेंट बैठ रहा है, अमाउंट बैठ रहा है एक लाख रुपए तक। अज्यूम कर लीजिए, थोड़ा ये फिगर इजी होगी थोड़ा समझाने के लिए। एक लाख तो वैसे बहुत बड़ी रकम हो गई, लेकिन मैं फिर भी एक अज्यूम कर लीजिए कि एक लाख रुपए जो है आपके पास पैसा है Intraday Trading में यूज़ करने के लिए। तो हम यहाँ पे पहला केस लेते हैं। कोई भी इन्वेस्टर है जिसका एक लाख रुपए का अकाउंट है, तो उसका आइडियली जो रिस्क रेशियो होना चाहिए पर ट्रेड दो परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए अपनी टोटल कैपिटल का। तो दो परसेंट हम निकालेंगे तो दो हज़ार रुपये हो गया। तो मेरे हिसाब से उस इन्वेस्टर को ऐसे ट्रेड डालने हैं इंटरडे में, जो स्टॉप लॉस लेके चलना है वो कुछ इस हिसाब से मैनेज करना है कि उसका जो नुकसान है दो हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, दो हज़ार से कम ही हो तो अच्छा है। मैक्सिमम वो दो हज़ार का रिस्क मेरे हिसाब से वो ले ले। तो अगर वो ऐसा करेगा, ऐसा करता है कोई भी इन्वेस्टर, तो ये एक बहुत अच्छी फिगर मानी जाती है, ये एक आइडियल सिचुएशन मानी जाती है।
तो इसमें क्या होगा कि आपका अकाउंट कभी मेरे हिसाब से जीरो नहीं होगा, एक आप लंबे टाइम तक सर्वाइव कर पाएंगे। share बाज़ार में मेरे हिसाब से जो एक नया इन्वेस्टर है, जो ट्रेडिंग सीख रहा है और जो अभी इसकी इनिशियल स्टेज है, उसको हमेशा ये कोशिश करनी चाहिए कि मैं सर्वाइव करने की कोशिश करूँ, पाँच छः महीने शुरू में चीज़ों को समझूँ। इस हिसाब से अगर वो काम करेगा तो ये लंबी रेस का घोड़ा बन सकता है मेरे हिसाब से एक share बाजार के अंदर। तो इसमें एक चीज़ और निकल के सामने आती है, कई इन्वेस्टर बोलते हैं ये तो इस तरीके से मैं काम करूँगा तो मेरे जनरली स्टॉप लॉस हिट हो जाएंगे। तो मेरे हिसाब से जो मैक्सिमम जो रिस्क कोई ले सक लेना चाहिए उसको अपनी कैपिटल के ऊपर, जैसे एक लाख की टोटल कैपिटल है तो पाँच परसेंट वो ले सकता है। अभी मैक्सिमम बहुत हायर साइड पे मैं बोल रहा हूँ, तो पाँच परसेंट मैं निकालूंगा तो वो निकलेगा पाँच हज़ार रुपये। तो मेरे हिसाब से अगर आप कोई ट्रेडिंग कर रहा है तो उसको किसी भी हालत में एक लाख रुपए के ऊपर पाँच हज़ार से ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए। तो करना है तो मेरे हिसाब से थोड़ा इससे कम लेके ही करना चाहिए, क्योंकि देखिए अगर शुरू शुरू में हम काम करना सीख रहे हैं तो पॉसिबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी है कि हमारा थोड़े जो है ट्रेड लॉस में लगेंगे। मान लीजिए अगर आज इंटरडे में आपने पाँच ट्रेड डाले तो जो नया इन्वेस्टर है, जो भी चीज़ों को सीख रहा है, जो इंडिकेटर्स अप्लाई कर रहा है, हो सकता है कि उसके दो ट्रेड टुक्के में भी ठीक लग जाए। मेरे हिसाब से जो मैक्सिमम उसको रिस्क लेके चलना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा पाँच हज़ार, दो हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा लेके चलेंगे आप तो आपका अकाउंट मेरे हिसाब से जल्दी खाली हो जाएगा। तो मनी मैनेजमेंट जो है इसी को कहते हैं, अगर इस प्लान के हिसाब से कोई करेगा तो लंबे समय तक सर्वाइव वो कर सकता है। तो यही है मेरा एक सक्सेसफुल ट्रेडिंग का फंडा। तो इसमें मनी मैनेजमेंट के एडवांटेजेस क्या हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले तो मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। अब सपोज कर लीजिए मैं Intraday Trading कर रहा हूँ, जैसे मैंने एग्जांपल दिया आपको, अगर मेरा लाख रुपए की कैपिटल पे अगर मेरा दो हज़ार रुपये का नुकसान भी हो जाता है तो भी मुझे ये नहीं होगा कि मेरी कैपिटल मेरे पास नाइन्टी एट थाउजेंड तो है ना, तो अगले दिन मैं स्टडी करके और अच्छे से प्रिपरेशन करके आऊँगा और वो चीज़ों को भी रिकवर कर लूँगा। तो कॉन्फिडेंस होने के साथ साथ आपके आप जो डिसीजन लेंगे उस पर आपका कंट्रोल होगा, आपको फियर नहीं होगा, आपका जो है दिमाग शांत रहेगा और आप सही से ट्रेड डालेंगे और मैक्सिमम रिटर्न कमाएंगे। तो आप मनी मैनेजमेंट की पॉलिसीज़ को फॉलो करेंगे तो काफ़ी हद तक जो है आप स्ट्रेस फ्री रहेंगे और इमोशनली जो है आप, क्योंकि क्या होता है कि इंटरडे में हम ट्रेड करते हैं तो जब हमारा लॉस ज़्यादा हो जाता है तो हमारे इमोशन हावी हो जाते हैं, फिर हमारे डिसीजन गलत होने लगते हैं। तो हम एक फुल प्रूफ प्लान के साथ काम करेंगे तो हमारे इमोशंस आगे नहीं आएंगे, तो इमोशंस आगे नहीं आएंगे तो फिर हम जो है चार्ट को देख के चीज़ों को समझ के हमारा दिमाग ऑटोमेटिकली चलने लगेगा और हम अच्छे से काम करेंगे। और पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि अगर थोड़ा लॉस भी हो गया तो आने वाले टाइम में फिर हम उसको रिकवर कर लेंगे। तो मेरे कुछ व्यूअर ने पूछा था कि हम अपने इमोशंस को कैसे कंट्रोल करें। तो देखो दोस्तों, हम एक ह्यूमन बीइंग है, हम रोबोट नहीं है। रोबोट होते हैं इमोशनलेस, मार्केट इमोशनलेस है। अब एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझाता हूँ, अगर हम एक कोई प्रोडक्ट खरीदने जाते हैं बाज़ार में, मान लीजिए एक हम मिनरल वाटर की बॉटल खरीदने जा रहे हैं, वो है पंद्रह रुपये की, एक शॉपकीपर पंद्रह रुपये की उसको बेच रहा है। तो शॉपकीपर को कोई लेना देना नहीं है, उसको अपने पैसे से मतलब है। आपके यहाँ फिफ्टीन रुपीज़ हैं तो वो आपको बॉटल देगा, अदरवाइज वो नहीं देगा। तो वो शॉपकीपर जो है इमोशनलेस है, इमोशनली अटैच नहीं है वो कस्टमर के साथ, तभी वो बिजनेस कर पा रहा है, तभी वो पैसा कमा पा रहा है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी स्ट्रेटेजी है, ये एक छोटा सा तरीका है मनी मैनेजमेंट जिसको कहते हैं। मेरे हिसाब से एक इन्वेस्टर को इस तरीके से काम करना चाहिए। अगर वो इस तरीके से काम करेगा तो वो Stock Market में लंबे टाइम तक सर्वाइव कर पाएगा और वो अच्छा पैसा भी कमा पाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो मेरा सिर्फ एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए था। आप किसी भी share को बाय करने से पहले या फिर कोई भी स्ट्रेटेजी बनाने से पहले आप अपनी खुद की स्टडी करें या फिर अपने फाइनेंशियल प्लानर या फाइनेंशियल एडवाइज़र की एक सलाह ले लें। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।